नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रत्ना और स्वागत करती हूँ आपका Ratna ki Rasoi चैनल पर। आज मैं बना रही हूँ imarti। लोग सोचते हैं कि imarti बनाना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन आज मैं आपको इस तरीके से इसे बताने वाली हूँ बनाकर कि अब आप भी बहुत ही ईजिली इसे बना पाएंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है डेढ़ सौ ग्राम उड़द का दाल और इसे दो से तीन घंटे फुला लिया है। दो से तीन घंटे में ये बहुत अच्छी तरह से फूलकर रेडी हो जाता है और अब इसे हम बिल्कुल बारीक पीसकर तैयार करेंगे। तो दाल को छान लेते हैं और इसे मिक्सी के जार में डाल लेते हैं और एकदम बारीक, इसमें बिल्कुल भी दाने नहीं होने चाहिए दाल के। हल्का सा पानी डालकर इसे हम बिल्कुल पतला पीस लेंगे। ये दाल हमने बिल्कुल बारीक पीस कर रेडी कर लिया है। अब इसे किसी बर्तन में निकाल लेंगे। ध्यान रखें कि दाल बहुत अच्छी तरह से पिसा होना चाहिए, बिल्कुल पतला, इसमें कुछ भी हल्का फुल्का दाना भी नहीं होना चाहिए। और इसे अच्छी तरह से इस तरह से फेंट लेंगे। फेंटना बहुत ज़रूरी है अच्छा imarti बनने के लिए। तो मैंने दो से तीन मिनट इसे अच्छी तरह से फेंट लिया है। अब हम चाशनी बना लेंगे। दो सौ ग्राम मैं यहाँ पर चीनी ले रही हूँ, जिसे एक कटोरी से नाप लिया है। एक कटोरी चीनी हमारा हुआ है और एक कटोरी चीनी में मैं आधी कटोरी के आसपास पानी डाल रही हूँ और इसे अच्छी तरह से मेल्ट होने देती हूँ। गैस को हम रखेंगे मीडियम मीडियम फ्लेम पर इसे अच्छी तरह से मेल्ट कर लेंगे चीनी को। चीनी पिघल चुकी है, अब इसमें उबाल भी आने लगा है। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे और इसे एक मिनट पकाएंगे। एक मिनट के बाद ये चाशनी हमारी तैयार हो गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। इसके बाद चाशनी में मैंने इलायची भी थोड़ी सी कूट कर डाल दी है और imarti का अच्छा कलर आने के लिए इसमें थोड़ा सा फूड कलर ऐड किया है। आप चाहे तो इसे छोड़ सकते हैं, ये ऑप्शनल है। तो ये चाशनी हमारी तैयार हो गई है। अब हम चलते हैं दाल की तरफ। तो दाल को मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया था। इस तरह के कोई पैकेट की सहायता से हम imarti को बनाकर तैयार करेंगे। ये दही का पैकेट है और इसे मैंने धोकर अच्छी तरह से साफ़ करके और इसे पोंछ लिया है। ये साफ़ हो गया है। इसे किसी ग्लास में इस तरह से रखेंगे ताकि हमें ये दाल का जो पेस्ट है उसे रखने में आसानी हो। और अब हम दाल को चम्मच से इस तरह से इसमें डाल लेंगे। दाल को इतना डाल लेंगे कि ये पॉलीथीन में आसानी से आ जाए। ये इतना काफ़ी है। अब हम इस तरह से इसे फोल्ड करेंगे ऊपर से और हल्का सा इसे यहाँ से कट लगा लेंगे। जितना भी पतला या मोटा आपको imarti रखना है। ये देखिए, ये बहुत अच्छी तरीके से निकलना स्टार्ट हो गया है। अब हम तब तक तेल को गर्म होने के लिए रखते हैं और थोड़ी देर प्रैक्टिस करते हैं imarti बनाने की। एक प्लेट में इस तरह से सर्कल बनाएंगे। सर्कल के ऊपर एक और बार चलाएंगे, एक डबल सर्कल बनाएंगे और उसके बाद इस तरह से हमें सर्कल के ऊपर सर्कल बनाते चले जाना है। इस तरह से फोल्ड करते हुए। एक बार और प्रैक्टिस करते हैं एक और imarti बनाने का। तो सर्कल हमने बना लिया, डबल सर्कल की तरफ चल रहे हैं और इसके बाद इस तरह से हमें घुमाते हुए फिर सर्कल बनाते हुए ईमरती को आकार देना है, शेप देना है। बहुत आसान है ये, बस समझने की ज़रूरत है। तो अब चलते हैं तेल की तरफ। गर्म हो गया होगा वो, एक बार चेक कर लेंगे तेल कितना गर्म है और उसके बाद इसमें हम imarti को डालेंगे। तो imarti डालने के पहले हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है और इसमें अब imarti को शेप देंगे। तेल में जैसे ही imarti को हम डालने लगते हैं ये फ्लोट करने लगता है, ऊपर तैरने लगता है। तो आपको जल्दी जल्दी थोड़ा सा imarti को शेप देना होगा। अब दूसरी imarti को डालेंगे तो थोड़ा सा हमें फास्ट हाथ चलाना होगा इसे शेप देने के लिए, इस तरह से। अब एक बार में जितनी भी imarti इसमें आ सके उतनी imarti को डाल लेंगे पैन में। और imarti को डालने के बाद गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देंगे। मीडियम गैस फ्लेम पर हम इसे सेकने देंगे ताकि अंदर तक ये अच्छी तरह से पक सके। हाई फ्लेम पर इसे हमें नहीं बनाना है, नहीं तो ऊपर से ये कलर चेंज हो जाएगा, इसका जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। और इस तरह से हम इसे पलट लेंगे। थोड़ी देर इसे सेकने के बाद imarti को हम मीडियम फ्लेम पर ही दोनों तरफ फ्राई करेंगे। अच्छी तरह से फ्राई हो जाने के बाद हम इसे तेल से निकालेंगे और चाशनी में अब इसे डिप करेंगे। चाशनी में डालकर हम इस तरह से चाशनी को भी ऊपर ऊपर से डाल लेते हैं ताकि imarti में अच्छी तरह से चाशनी चला जाए। और इसे करीब एक मिनट चाशनी में ही रहने देंगे ताकि अच्छी तरह से सोक कर ले चाशनी। और उसके बाद imarti को निकाल कर हम बाहर कर लेंगे। इसी तरह से imarti को फ्राई कर कर के और चाशनी में डिप एक एक मिनट करने के बाद सभी imarti को रेडी कर लेंगे निकाल कर। तो ये टेस्टी टेस्टी imarti अब बिल्कुल तैयार है। आप इसी तरीके से बहुत ही आसान तरीके से imarti को बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें फ्रेंड्स, और मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.